डन बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट चैप्टर अपील रिवीजन। ये भी मैंने सभी पॉइंट्स कवर करने की कोशिश की है, आप रेगुलर बुक पढ़ोगे तो आप, आपको समझ जाएगा। यहाँ पे मैंने सभी पॉइंट्स कवर करने की कोशिश की है। देखो अपील एंड रिवीजन, अब वही प्रोसीडिंग को कंटिन्यू करते हैं। डिमांड ऑर्डर आ गया, ठीक है। अपील रिवीजन आपके चार्ट बुक में थोड़ा देख लेना कहाँ पे दिया हुआ है ये चैप्टर, यहाँ पे कि डिमांड ऑर्डर आ गई तो आपको जो भी है, मतलब आपकी प्रोसीडिंग हुई होगी एडमिनिस्ट्रेटिव, इन्वेस्टिगेटिव, और आपको ऑर्डर कहाँ कहाँ आ सकती है। अब मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा ये पॉइंट को समझना अब मैं जो कहने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं चार्ट लूंगा असेसमेंट ऑडिट वाला। असेसमेंट में होगा, असेसमेंट में आपको डायरेक्ट 62 और 63 का बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर आ गया, 73 74 नहीं, यहाँ डायरेक्ट ऑर्डर दे दिया आपको, नोटिस देके डायरेक्ट ऑर्डर। इसका अपना अलग ही प्रोसीडिंग है, सेपरेट नोटिस, 73 74 से इसका कोई लेना देना नहीं, खुद की नोटिस खुद का ऑर्डर। यहाँ पे भी 60 बेस जजमेंट में खुद की नोटिस खुद का ऑर्डर, बात को खत्म कर दिया उन्होंने, यानी ऑर्डर यहां से आई होगी बेस जजमेंट की, या फिर 73 74 के तहत, सुनो 73 74 के तहत केस गया होगा और 73 74 के थ्रू या 76 के थ्रू ऑर्डर आई होगी, यानी केस आपकी 73 74 में लगी होगी, वहां से ऑर्डर आई होगी, 76 की ऑर्डर आई होगी, या मैं आगे ऑफेंस एंड प्रोसिक्यूशन पढ़ा होगा, ऑफेंस एंड प्रोसिक्यूशन में आपके अगेंस्ट में जो ऑर्डर आई है वो सेक्शन 122 की, 124 की, उसके बाद में 125, 129, 120, 130 या 132, यानी इस एक्ट में किसी भी सेक्शन में आपके अगेंस्ट में ऑर्डर आई होगी। Appeal always against order, not against show cause notice. तो आपके अगेंस्ट में ऑर्डर आई होगी, जो ऑर्डर एडजुडिकेशन ऑफिसर ने, जो भी रिस्पेक्टिव ऑफिसर होंगे उन्होंने ऑर्डर फाइनल की होगी, क्यों ना वो 132 की प्रोसिक्यूशन की अरेस्ट और इंप्रिजनमेंट का ऑर्डर हो, तो एडजुडिकेशन हो गया आपके अगेंस्ट में। मे बी बेस जजमेंट हुआ होगा, मे बी 73, 74, 76 का हुआ होगा, या कोई अदर अदर आपको लिखना है तो लिख दो, अदर आप लिख सकते हो यहाँ पे सेक्शन 122, 120, यहाँ पे 123, 124, 125, 129, 130, 132, ओके। तो ये सिंपल वर्ड में offence and prosecution chapter, okay, उसमें आपके अगेंस्ट में ऑर्डर आया होगा। तो अब मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ। ऑर्डर बाय प्रॉपर ऑफिसर, जिसने भी ऑर्डर दिया होगा, may be assistant commissioner, additional commissioner, joint commissioner या कमिश्नर, जिसने भी ऑर्डर दिया होगा, इस ऑर्डर के अगेंस्ट में मैं यहां दो पार्ट है, ऑर्डर बाय पीओ और second order by officer below the rank of revisional authority. ये बाद में लेता हूं, पहले इसको कवर करता हूं, स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। ऑर्डर बाय प्रॉपर ऑफिसर, आपने ये चैप्टर नहीं भी पढ़ा होगा तो भी मेरे पढ़ाने से समझ जाएगा आपको, और इसके बाद और एक बार देख लेना और चार्ट के साथ कंपेयर कर लेना तो आपका पूरा कवर हो जाएगा। तो अब अपील जो है यहाँ पे फाइल करनी, भाई ऑर्डर एडजुडिकेशन हुआ और मुझे अभी भी लगता है कि मेरे साथ अन्याय हुआ है। अगर मेरे साथ अन्याय हुआ है तो मेरे पास राइट क्या है? उन्होंने तो ऑर्डर फाइनल कर दिया है मेरे अगेंस्ट में, मेरे पास राइट क्या है? तो मैं अपील में जा सकता हूं। और मेरी पहली अपीलेबल अथॉरिटी है अपीलेट अथॉरिटी, जो कमिश्नर अपील होता है। जिस पहला अपील मेरा अपीलेट अथॉरिटी जो कमिश्नर अपील होता है उनके पास केस जाएगा, अपीलेट अथॉरिटी। तो अब देखिए, अपील्स बाय एग्रीड पर्सन, ध्यान से पढ़िएगा, appeal by aggrieved person against the order of proper officer. Appeal form आएगा एपीएल जीरो वन, याद रहे तो ठीक है। मुझे three months from the communication of order, यानी जो डिमांड ऑर्डर है बेस जजमेंट की 73, 74 की या अदर सेक्शन में, जिस दिन ऑर्डर आई वहां से तीन महीने के अंदर मैं अपील फाइल कर सकता हूं। और ये कॉन्डोनेशन वन मंथ, अगर तीन महीने में नहीं फाइल किया तो एक महीने का, अगर ए ए चाहे, अपीलेट अथॉरिटी चाहे तो मुझे कॉन्डोनेशन मिल सकता है। चलिए, केस जारी है अपीलेट अथॉरिटी के पास, लेकिन केस जाने के पहले एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो है प्री डिपॉजिट्स। लॉ ये कहता है कि कोई भी केस अपीलेट अथॉरिटी के पास तभी फाइल होगी जब जो एग्रीड पर्सन है, टैक्स पेयर है, वो प्री डिपॉजिट रखेगा कोर्ट के पास। मतलब ये पैसा जाता गवर्नमेंट के पास ही है, पर गवर्नमेंट इसको टैक्स में यूज नहीं करती है, इसको डिपॉजिट कहती है। क्यों ये प्री डिपॉजिट का क्लॉज है? क्योंकि अननेसेसरी लोग केस को स्ट्रेच ना करे कोर्ट में डाल के, चल डाल देना यार कोर्ट में दो तीन साल टाइम मिल जाएगा, नहीं, केस को स्ट्रेच ना करे, इसलिए गवर्नमेंट ने प्री डिपॉजिट का यहां पे क्लॉज लाया, तो सो that पैसा उतना गवर्नमेंट के पास आ जाएगा और गवर्नमेंट सिक्योर्ड रहेगी। और नाम है mandatory pre deposit for AA, appellate authority के पास किसी को भी केस फाइल करना है तो बेटा कोई भी केस जस्ट कैजुअल फाइल नहीं कर सकता, उसको ये डिपॉजिट देने पड़ेंगे तो ये केस आगे बढ़ सकती है। यहां तक समझा क्या? समझा होगा तो यस कहिएगा, मेरे साथ इन्वॉल्व रहिएगा। समझा होगा तो यस कहिएगा। अब कितना उसे प्री डिपॉजिट देना है, यहां पे कितना प्री डिपॉजिट देना है, तो full amount of tax, interest, penalty, fine agreed. ये अग्रीड वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। डिस्प्यूटेड केस है, डिस्प्यूटेड केस है, डिमांड ऑर्डर उसने दे दिए, मैं मैं मुझे कहना है कि सर जितना आपने डीओ दिया इतना तो मैं एग्रीड नहीं हूं, आपने पचास लाख का डीओ दिया, इसमें से तीस लाख मैं एक्सेप्ट करता हूं, पर बीस लाख आपका डीओ मुझे एग्रीड नहीं है, मुझे अपील में जाना है। तो अगर मैंने तीस लाख अग्री कर लिए है तो उतना देना पड़ेगा जितना मैंने अग्री किया है उतना। सर अगर मैंने पूरे पचास लाख एग्री नहीं किए होगे तो फिर अगर पूरे पचास लाख एग्री नहीं किए होगे तो डिस्प्यूटेड अमाउंट में चले जाएगा, फिर आपको कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। पर जितना अग्री किया है आपने उतना तो आपको देना पड़ेगा, plus ten percent of disputed amount, ten percent of disputed amount ये आपको देना है, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 25 सीआर, इतना डिपॉजिट रखना है। पहला केस पचास लाख का केस था, उसमें से तीस लाख मैंने यहाँ पे अग्रीड किया, वो तो पूरा देना पड़ेगा, टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी जो भी होगी, और बचा हुआ बीस लाख डिस्प्यूटेड है उसका दस परसेंट मुझे डिपॉजिट रखना पड़ेगा।
अगर 50 लाख टोटली मैंने डिसएग्री किया तो फिर 50 लाख का 10% उतना तो भी मुझे डिपॉजिट रखना पड़ेगा। 50 लाख का 10% यानी डिस्प्यूटेड अमाउंट का 10%। ये समझा क्या बेटा? आप कहोगे सर ऐसे तो एग्री नहीं करने का, ऐसा इजी थोड़ी है बेटा, अपील तक आ गई केस, शो कॉज नोटिस आई, सब डिस्कशन हुआ, आपने रिप्रेजेंटेशन दिया, डिमांड ऑर्डर है, ओके एग्री नहीं किया, कल जाके अगर कोर्ट में कहा कि नहीं डिपार्टमेंट सही है तो 100% का अननेसेसरी पेनल्टी लग गया ना आपको। केस को स्ट्रेच नहीं करना है, बहुत क्लियरली समझ लो। जितना आप सेटल कर सकते हो 15%, 10%, 25%, 50% पेनल्टी में सेटल करो, जितना स्ट्रेच करोगे उतना आपको आगे परेशानी होती जाएगी, ठीक है। तो अब ये हुआ, यहाँ पे डिपॉजिट देने के बाद अपीलेट अथॉरिटी के पास यहाँ पे केस आ जाएगा। सर ये अपीलेट अथॉरिटी कौन होती है? अपीलेट अथॉरिटी नोटिफिकेशन नंबर 55/2017 से एडिशनल और जॉइंट कमिश्नर ने ऑर्डर दी होगी। ऑर्डर किसने दी? एडिशनल और जॉइंट कमिश्नर ने दी होगी, तो उसकी अपीलेबल अथॉरिटी होगी कमिश्नर अपील्स, यानी इनकी ऑर्डर का अपील कमिश्नर अपील के पास जाएगा। और अगर ऑर्डर असिस्टेंट कमिश्नर या डिप्यूटी कमिश्नर या फिर उसके नीचे सुपरिटेंडेंट दिया होगा तो इनका अपीलेबल अथॉरिटी होगा any officer not below the rank of joint commissioner, मतलब जॉइंट कमिश्नर अपील, यानी एडिशनल कमिश्नर जॉइंट कमिश्नर का केस होगा तो कमिश्नर अपील हैंडल करेगा, और छोटे लोगों का केस होगा तो वो केस में जॉइंट कमिश्नर अपील उसको हैंडल कर लेगा। ए हाँ, अब ये पॉइंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये पॉइंट क्या है देखो, A A shall not refer the case back for fresh adjudication. कभी कभी क्या है, प्रोसीडिंग चालू है, मैं यहाँ देख रहा हूँ, ओके, या मैं आपके कागजात देख रहा हूँ, आप बैठे हो, क्लाइंट बैठा है, मतलब tax payer, aggrieved person, department है, कागजात, मुझे ऐसा देखा कि नहीं यार, तो मैंने ऑफिसर को कहा कि तुमने प्रोसीडिंग सही ढंग से नहीं किया, आपने डिमांड ऑर्डर फाइनल करते वक्त आपने सही फैक्ट्स कंसिडर नहीं किए, गलत है, आपने ये कुछ फैक्ट्स जो यहाँ पे टैक्स पेयर कह रहा है ये फैक्ट्स को भी देखो। ओके, जैसे आपने रूल 30 में 110% ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का वैल्यूएशन किया, गलत है, आपने कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सही ढंग से नहीं निकाली, और ना आपने सीएमए का रिपोर्ट लिया फॉर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के लिए, एक्विजिशन के लिए, आपने बस अपने हिसाब से ले लिया, मतलब आपने फैक्ट्स कंसिडर नहीं किए। तो क्या होता है जनरली कोर्ट में जब ऐसे डिस्कशन होता है तो कोर्ट केस को वापस भेजते दिए, फ्रेश एडजुडिकेशन, हम केस वापस कर रहे हैं कि फ्रेश एडजुडिकेशन करो, वापस से करो एडजुडिकेशन, इस फैक्ट डायरेक्शन देती है कि भाई सीएमए का सर्टिफिकेट बुलाओ, इसको बुलाओ, उसको बुलाओ और फिर से एडजुडिकेशन करो। ये कोर्ट कर सकता है, लेकिन एए नहीं करेगा, ए वापस केस नहीं भेजेगा। और जो भी करना है यहाँ पे कमिश्नर अपील या ये जॉइंट कमिश्नर ये खुद ही वहां का वहां सीएमए का सर्टिफिकेट या जो भी है, ओके, वो फाइनल करेगा, लेकिन वो केस वापस नहीं भेजेगा फॉर फ्रेश एडजुडिकेशन। ये पॉइंट समझा क्या आपको? ये आ सकता है एमसीक्यू क्वेश्चन में।
ये आ सकता है एमसीक्यू क्वेश्चन में, ठीक है। ये तो हुआ बेटा ये वाला कि यहाँ पे अपील में हम आए और अपील में मैं एग्रीड पर्सन था, टैक्स पेयर, और मैं अपील के लिए जा रहा हूँ। कभी कभी क्या होता है, हाँ ये बड़ा सरप्राइजिंग है, डिपार्टमेंट ही अपने ऑफिसर के ऑर्डर के वजह, अपने ऑफिसर के ऑर्डर के अगेंस्ट में रहता है। समझ लो ऑर्डर दिया असिस्टेंट कमिश्नर ने, असिस्टेंट कमिश्नर ने, और ज्वाइंट कमिश्नर को डाउट है कि असिस्टेंट कमिश्नर ने पैसा लेके कुछ गड़बड़ की है और ऑर्डर को फाइनल किया है। वो अपने ही लोअर रैंक वाले ऑफिसर का, यानी कमिश्नर जो है एक्चुअली ज्वाइंट नहीं होगा, कमिश्नर, कमिश्नर जो है उसको ऐसा लग रहा है कि उसके जो लोअर अथॉरिटी वालों ने है ऑर्डर कुछ पैसा लेकर देकर सेटल की है, ओके, और ऊपर तक पैसा नहीं आया है, अच्छा हम तक नहीं आया है, ये हमारे बीच में रखना, ओके, ऐसा एक्चुअली इसमें नहीं है। तो उसने ले देकर ऑर्डर, ऑर्डर को सेटल की है, तो फिर वो अपने ही ऑफिसर की ऑर्डर को अपील में लेके जाएगा, हाँ अपने ही ऑफिसर की ऑर्डर को अपील में लेके जाएगा, ओके, उसकी ऑर्डर ओपन करेगा, बेटा तेरी ऑर्डर तो मैं ओपन करूंगा। इसलिए तो लोग कहते हैं ऊपर तक पहुंचाना पड़ता है, क्योंकि इन्होंने कर दिया सेटल तो ऊपर वाला उसका ऑर्डर रिव्यू के लिए ले लेगा। तो यहाँ पे ये बात समझिए क्या आपको, तो वो अपनी ऑर्डर अपील करेगा, जिसको हम नॉर्मल प्रैक्टिस में रिव्यू कहते हैं, जिसको हम नॉर्मल प्रैक्टिस में रिव्यू कहते हैं। तो review appeal by commissioner to satisfy himself about legality and propriety of the order, मतलब जो मेरे लोअर ऑफिसर ने, हाँ एक्चुअल में ऐसा होता है, सब तक पैसा जाना जरूरी है, <laughs> सही कह रहे हो आप, ओके। तो अब ऐसे केस में उससे अगर कमिश्नर को ऐसा लगा कि उसके लोअर ऑफिसर ने ऑर्डर लीगल नहीं दी या प्रोप्राइटी कंसेप्ट पे नहीं दिया, यानी उसका अगर टैक्स रेवेन्यू होता तो जैसे वो ऑर्डर सेटल करता वैसा नहीं, गवर्नमेंट का था इसलिए उसने ले, ले दे के खत्म किया है, प्रोप्राइटी का बेस पे नहीं किया है। तो commissioner on his own motion खुद होके या on request of commissioner of SGST और यूटीजीएसटी, देखो क्या होता है, बहुत सी बार ऑर्डर सीजीएसटी ऑफिसर ने दे दिया, अब सीजीएसटी जब ऑफिसर ने ऑर्डर दिया वो सिचुएशन में आ, उसने दोनों टैक्स सेटल कर दिए, सीजीएसटी और एसजीएसटी, पर जो एसजीएसटी वाला ऑफिसर है या यूटीजीएसटी वाला ऑफिसर है वो कह रहा है कि नहीं नहीं, जो एडजुडिकेशन किया सेंट्रल वालों ने वो एडजुडिकेशन सही नहीं है, लीगल नहीं है, तो वो कमिश्नर को रिक्वेस्ट करेगा कि सर आपके ऑफिसर ने जो है जो ऑर्डर दिया बिल्कुल सही नहीं है, उसको रिव्यू के लिए डालो, हम उसको रिव्यू कहते हैं। तो वो जाएगा एपीएल जीरो थ्री में। हाँ तो यहाँ से, हाँ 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 सही है, ये एरो यहाँ से निकलना चाहिए। नहीं नहीं मैंने एरो यहाँ से लिया क्योंकि अपील के दो ऑप्शन है, either appeal aggrieved person file करेगा या अपील कमिश्नर फाइल करेगा। ये भी अपील ही है, ये रिव्यू नहीं है। ओके, अपील के दो तरीके, एक आइदर ये या ये, ये ऐसा है बेटा वो। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे फॉर्म जाएगा एपीएल जीरो थ्री, टाइम लिमिट होगी छह महीना। हाँ, ये खुद के ऑफिसर की अपील फाइल करने के लिए टाइम लिमिट होगी छह महीना। तो देखो इधर, इधर टाइम लिमिट है तीन महीना, ये एग्रीड पर्सन करता है, और इधर टाइम लिमिट है छह महीना from the communication of order, और कॉन्डोनेशन यहाँ पे वन मंथ है, और यहाँ कोई प्री डिपॉजिट नहीं है, गवर्नमेंट अपने आप से थोड़ी प्री डिपॉजिट लेगी, यहाँ कोई प्री डिपॉजिट नहीं है। और ये कमिश्नर केस को भेजेगा अपीलेट अथॉरिटी के पास कि देखो यार ये लीगल है या नहीं है, ओके ये बेवकूफ इसने कैसी ऑर्डर पास की है, ये बेवकूफ ने देखो उसको लीगल है, तो अपीलेट अथॉरिटी उसको चेक करेगा कि वो सही इस पे पास हुआ है या नहीं पास हुआ है। तो ये पार्ट हमने देखा अपील और उसका रिव्यू। उसके बाद में नेक्स्ट अब आते हैं रिवीजन। ओके, एक्चुअली इसको रिव्यू नॉर्मल प्रैक्टिस में कहते हैं, आप यही कहना अपील बाय कमिश्नर, ठीक है, अपील बाय कमिश्नर। अब मैं रिवीजन पे आ जाऊंगा, नहीं तो फिर आप अननेसेसरी ये फंदे में पड़ जाओगे, सर रिव्यू और रिवीजन में क्या डिफरेंस है। ये रिव्यू मेरा वर्ड है जो पुराने एक्साइज में हम यूज करते थे, आप तो यही कहना अपील बाय कमिश्नर। अब मैं आऊंगा रिवीजन के लिए। अगर किसी भी ऑफिसर जो below the rank of revisional authority है, ध्यान सुनिएगा, below the rank of revisional authority, अब रिविजनल अथॉरिटी मैं नीचे बताऊंगा, उसने ऑर्डर दी होगी जो इरोनियस है, प्री जुडिशियल टू रेवेन्यू है, ओके, जो कंफर्म है इरोनियस, दोनों में फर्क क्या देखो, अगर ऑर्डर लीगल नहीं है, लीगैलिटी नहीं है या प्रोप्राइटी नहीं है तो रिव्यू होगा। यहां पे अभी तक कमिश्नर कंफर्म नहीं है कि भाई ये आ, सही है क्या गलत है, उसको लग रहा है पर कंफर्म नहीं है, तो फिर वो खुद के ऑफिसर की अपील फाइल करेगा अपीलेट अथॉरिटी के पास और चेक करवाएगा कि एक बार चेक करो इस एज पर लॉ है या नहीं है, ठीक है। लेकिन ये कंफर्म है कि इरोनियस ऑर्डर दी गई है, बहुत ही गलत फैक्ट्स में ऑर्डर दी गई है जो गवर्नमेंट का नुकसान करवाता है, या कंप्लीट इलीगल और इंप्रॉपर है जो कंफर्म हो चुका है, या not considering the material facts, तो फिर डायरेक्ट रिवीजन के लिए चल जाएगा। फिर हम हम हमारा टाइम पास नहीं करेंगे कि अपीलेट अथॉरिटी आप बताओ क्या होगा, कैसे होगा, क्या सही है गलत, अरे टाइम पास नहीं होगा, डायरेक्ट रिविजनल अथॉरिटी के पास केस चले जाएगी। ये मेरा पॉइंट समझ रहा है कि आपको अगर कंफर्म है कि इरोनियस है, इलीगल, इंप्रॉपर है या not considering the material facts, आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? यस और नो? वेरी गुड, ओके। तो यहाँ पे रिवीजन के लिए जाएगा। रिवीजन यहाँ पे रिविजनल अथॉरिटी कौन होगी, मैं नीचे पढ़ा होगा, रिविजनल अथॉरिटी ये होगी, वो खुद ही ऑर्डर रिवीजन के लिए ले सकती है, या information received by him, okay, बाहर से उनको इंफॉर्मेशन मिली कमिश्नर से, या फिर एसजीएसटी यूजीएसटी कमिश्नर, ओके, उनको कह रहे कि भाई सर ये देखिए आप रिवीजन के लिए ऑर्डर लो, ओके, may call for records and examine the records, okay, तो सब रिकॉर्ड्स रिवीजन के लिए बुलाए जाएंगे, ओके, सीधा सीधा खुद ही बुलाएंगे, वो अपीलेट ट्रिब्यूनल वगैरह कुछ नहीं, खुद ही बुलाएंगे, अपीलेट अथॉरिटी वगैरह कुछ नहीं, और includes all records available at the time of examination, आपके सभी रिकॉर्ड्स बुले ले जाएंगे। ये तो इतना खतरनाक है, all records at the time of examination मतलब आपका ओरिजिनल ऑर्डर सत्रह अठारह का है, दो साल ही कवर है उसमें, सत्रह अठारह और अठारह उन्नीस, दो साल ही कवर है, ठीक है, पर वो ऑर्डर रिवीजन में लग गया, और रिवीजन में वो 2021 में लगा, तो 2021 तक के रिकॉर्ड बुला लिए जाएंगे। अरे सर पर ऑर्डर 17 18 और 18 19 का होगा, 17 18 18 19, लेकिन 2021 तक के रिकॉर्ड्स बुला लिए जाएंगे चेकिंग के लिए। और बेटा इसमें नुकसान क्या है, बोलो नुकसान क्या है? आप एस्टिमेट कर सकते हो नुकसान क्या है अगर केस रिवीजन में फंस गया तो? कोई बता सकता है इसमें नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि केस आपका 2 साल का ही लगा था, 17 18 18 19, लेकिन बाकी साल के रिकॉर्ड्स भी मंगवाने का पावर उनके पास है, और बाकी के साल में अगर कुछ गड़बड़ हुई होगी तो वो भी रिवीजन में निकल जाता है, वो भी रिवीजन में निकल जाता है। यानी 17 18 और 18 19 के तो हो ही गए, 19 20 20 21 का अगर कुछ और आपका <laughs> गड़बड़ होगा तो वो भी रिवीजन में निकल जाएगा। इतना बड़ा ये गड़बड़ है, यहाँ पे पावर दिया है। ठीक है, रिविजनल अथॉरिटी कौन होगी? अगर original order additional commissioner joint commissioner ने पास किया होगा तो रिविजनल अथॉरिटी प्रिंसिपल कमिश्नर और कमिश्नर रहेगा। असिस्टेंट डेप्यूटी कमिश्नर ने क्या होगा तो जॉइंट कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर रिविजनल अथॉरिटी रहेगी। ठीक है, अब रिविजनल अथॉरिटी क्या करेगी? After inquiring pass such order as a thing just and proper which includes enhancing, modifying और एनलिंग द ओरिजिनल ऑर्डर। मतलब क्या? मतलब सभी इंक्वायरी होने के बाद ओके, ये रिविजनल अथॉरिटी क्या करेगी तो ओरिजिनल जो ऑर्डर है उसको हो सकता है टैक्स बढ़ा देगी, हो सकता है मॉडिफाई करेगी, या हो सकता है ओरिजिनल ऑर्डर को कैंसिल कर देगी। ओके, तो इतनी पावर है यहाँ पे। तो बेसिकली रिव्यू और रिवीजन में क्या फर्क है? रिव्यू में जो कमिश्नर है वो खुद कुछ भी नहीं करेगा, वो अपीलेट अथॉरिटी के पास भेज देगा कि चेक करो भाई सही है कि नहीं है। रिवीजन में वो खुद ही कर लेगा, आइदर बढ़ा देगा, मॉडिफाई कर देगा या एनल कर देगा ओरिजिनल ऑर्डर को। रिवीजन में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपने ध्यान रखनी चाहिए और इसको स्टार करना। कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपने ध्यान रखनी चाहिए, इसको स्टार करना। और वो क्या? आरए, आरए मतलब revisional authority cannot revise the following order. Exam में आ सकता है आरए कौन सी ऑर्डर रिवाइज नहीं कर सकता है। पहला, okay, order subject to appeal before appellate authority, tribunal, high court और सुप्रीम कोर्ट। अगर आपकी ऑर्डर ऑलरेडी अपील में चालू होगी, may be appellate authority, may be appellate tribunal या नीचे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दिया है, तो आरए फिर रिवीजन के लिए नहीं ले सकता वो ऑर्डर, वो ऑर्डर आरए रिवीजन के लिए नहीं ले सकता, आरए उनके प्रोसीडिंग में इंटरफेयर नहीं करेगा। सेकंड, ये वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेकंड वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। Order having period before 6 months and after 3 years from the communication of order. मतलब क्या, जब ओरिजिनल ऑर्डर आई थी, सुनो ओरिजिनल ऑर्डर, देखो ऑर्डर देने वाला एक ही बंदा होता है, एक ही बंदा होता है, सिर्फ मैं उसको इस ऑर्डर को ये प्रोसेस कैसे में कैसे जाएगी और ये प्रोसेस में कैसे जाएगी ये बता रहा हूं आपको। ऑर्डर देने वाला तो एक ही बंदा होगा, ये प्रोसेस में अपील किए तो ये प्रोसेस में रिवीजन किया, पर ये रिवीजन कब एक्टिव होता है बताओ क्या, ये रिवीजन कब एक्टिव होता है?
तो पहले यानी उस टाइम देखो ओरिजिनल ऑर्डर जब आई तो पहले एग्रीड पर्सन तीन महीने तक अपील फाइल करता है क्या? ठीक है, नहीं किया। फिर एग्रीड पर्सन जो है उस हाँ, जो ऑर्डर है उसका रिव्यू में आता है क्या छह महीने तक? ओके, वो देखा जाएगा। क्या तीन महीना कोई अपील नहीं, छह महीना कोई रिव्यू नहीं, उसका कोई रिव्यू नहीं। और छह महीने बाद, क्योंकि छह महीने के पहले रिवीजन नहीं हो सकता, यानी पहली अपॉर्चुनिटी यहाँ रिव्यू की होगी कि कमिश्नर क्या उसको रिव्यू के लिए लेता है क्या नहीं। फिर छह महीने बाद अगर पता चला कि वो इलीगल है, इरोनियस है या मटेरियल फैक्ट्स कंसीडर नहीं किए, तो छह महीने बाद वो रिवीजन के लिए ली जाएगी। यानी इसको ऐसा समझो कि कब हम रिवीजन नहीं कर सकते, बिफोर सिक्स मंथ्स, यानी पहले छह महीने तक तो रिवीजन नहीं होगा, कोई हालत में रिवीजन के लिए नहीं ली जाएगी, छह महीने बाद ही ली जाएगी। और आफ्टर थ्री इयर्स, यानी आपका रिवीजन का पावर एक्टिव होगा छह महीने बाद और तीन साल के पहले, from the communication of order. ये पॉइंट समझा के आपको, प्लीज बताइए, ये पॉइंट समझा के आपको? वेरी गुड, ठीक है। उसके बाद में next, order already taken for revision, अगर ऑर्डर पहले ही रिवीजन के लिए ले लिया गया तो फिर वापस नहीं ली जाएगी। और रिविजनल ऑर्डर, ओके, कोई ऑलरेडी रिविजनल ऑर्डर है उसको फिर से रिवीजन के लिए नहीं लिया जाएगा, ठीक है। अब वो आगे क्या कहते हैं देखो, RA may pass the order on any point that not raised in any appeal before A, AT, High Court, Supreme Court before expiry of one year from the date of order in appeal or three years from the initial order, whichever is later. अब देखो क्या कहते हैं वो, ओके, whichever is later मतलब क्या, अगर केस अपील में है, देखो पॉइंट समझो, अगर केस अपील में A A T, High Court, Supreme Court के पास, तो रिविजनल अथॉरिटी कुछ भी नहीं कर सकती तब तक। लेकिन अपील कंक्लूड हो गई, अपील कंक्लूड होने के बाद ऐसा कोई पॉइंट जो अपील में लिया ही नहीं गया था, समझ लो मेरे केस में दो पॉइंट थे, वैल्यू और प्लेस ऑफ सप्लाई। अपील थी सिर्फ प्लेस ऑफ सप्लाई की, वैल्यूएशन की नहीं थी। अब वैल्यूएशन का पॉइंट अपील में था ही नहीं, तो फिर अपील का डिसीजन आने के बाद वो वाला पॉइंट वैल्यूएशन का जो अपील में नहीं था उसको रिवीजन के लिए ले सकते हैं, वो within one year from the order of the court या three years whichever is later. ये पॉइंट समझा गया आपको? ये एग्जाम में आ सकता है, ये सभी पॉइंट्स एग्जाम में आ सकते हैं। वेरी गुड, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब केस को आगे बढ़ाते हैं। अपीलेट अथॉरिटी का ऑर्डर या रिविजनल अथॉरिटी का ऑर्डर, इससे आइदर टैक्स पेयर सेटिस्फाइड नहीं है जिसमें ऑर्डर है, या फिर डिपार्टमेंट सेटिस्फाइड नहीं है, तो इसकी अपील अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जाएगी। फॉर्म होगा APL zero five, time limit है three months from the communication of order, और कंडोनेशन यहाँ पे थ्री मंथ्स है ट्रिब्यूनल में फाइल करते वक्त। अब आ जाइए, जीएसटी में ट्रिब्यूनल कैसे हो गए? अपीलेट ट्रिब्यूनल सेंटर और स्टेट ट्रिब्यूनल डिवाइड हो गए सेंटर और स्टेट में। स्टेट वाइज भी ट्रिब्यूनल हो गए और सेंट्रल के ट्रिब्यूनल हो गए। सेंट्रल में अगर देखा जाए तो नेशनल बेंच और regional bench, national bench Delhi में रहेगा और regional bench region wise western zone, eastern zone, ऐसे जोन वाइज रहेंगे रीजनल बेंच, ठीक है। और regional bench no doubt national bench के अंडर ही काम करेगा। तो जो नेशनल बेंच दिल्ली में रहेगा सेंट्रल ट्रिब्यूनल का, उसमें तीन मेंबर हो गए। एक होगा जुडिशियल मेंबर, लिख दो जेएम मतलब जुडिशियल मेंबर और टीएम मतलब टेक्निकल मेंबर। जुडिशियल मेंबर जो रहेगा वो प्रेसिडेंट रहेगा और सेंट्रल का एक टेक्निकल मेंबर रहेगा और स्टेट का एक टेक्निकल मेंबर रहेगा। रीजनल बेंच में भी वैसा स्ट्रक्चर रहेगा जो जोन वाइज दिए जाएंगे। अब स्टेट वाइज जो बेंच हो गए वो स्टेट बेंच और एरिया बेंच हो गए, उसमें भी स्ट्रक्चर वैसा ही तीन मेंबर रहेंगे। सर इसमें हमें आप बताओगे कब केस रीजनल या नेशनल बेंच के पास जाएगी और कब केस यहाँ पे स्टेट और एरिया के पास जाएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Jurisdiction to hear the appeal against the order pass by A और आर ए, यानी ए यानी अपीलेट अथॉरिटी और regional revisional authority, in cases where one of the issue involve relate to place of supply. मतलब ऊपर की जो केस हुई अपीलेट अथॉरिटी या रिविजनल अथॉरिटी, इस केस में one of the disputed point अगर प्लेस ऑफ सप्लाई का है, क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई दो स्टेट का मैटर है, प्लेस ऑफ सप्लाई का मैटर है कि भाई ये इंट्रा है या इंटर है, तो वो केस जो है यहाँ पे नेशनल या रीजनल बेंच के पास जाएगी। जनरली रीजनल के पास ही जाएगी और डिपेंड ऑन अमाउंट, अमाउंट बड़ा होगा तो नेशनल के पास जाएगी। अभी तक अमाउंट नोटिफाई नहीं हुआ है, पर दो बेंच बनाए हैं नेशनल और रीजनल, इनके पास केस जाएगा। One of the point place of supply का है। इसको मैं दो वे से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। पूरा ही डिस्कशन प्लेस ऑफ सप्लाई का है तो ये बेंच के पास जाएगा, या छह पॉइंट पे डिस्कशन चालू है, इसमें वैल्यूएशन है, टाइम ऑफ सप्लाई है, टैक्सेबल नॉन टैक्सेबिलिटी है, और इसमें एक और है प्लेस ऑफ सप्लाई का भी मैटर है। अगर छह में से एक भी पॉइंट प्लेस ऑफ सप्लाई का है तो ये पूरा का पूरा केस नेशनल या रीजनल बेंच के पास जाएगा। ओके, ये पॉइंट समझा क्या आपको? ये पॉइंट समझा क्या बेटा? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाकी सभी other matter, okay, other than other than place of supply, बाकी सभी अदर मैटर ये स्टेट और एरिया बेंच हैंडल करेगा, इसमें नेशनल या रीजनल बेंच नहीं आएगा, स्टेट और एरिया बेंच हैंडल करेगा। तो ये पढ़ के जाना अच्छे से। उसके बाद में appellate tribunal can refuse an appeal, okay, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे देखिए, appellate tribunal can refuse an appeal where amount of tax, ITC difference uh, in tax और आईटीसी और penalty determined by such order up to 50,000। यानी आपकी केस में अमाउंट अगर पचास हजार या उससे कम है तो अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास ये पावर है कि केस छोटा समझकर, केस छोटा समझ के वो रिफ्यूज कर देगा कि नहीं भाई नहीं लेते आपका case. Memorandum of cross objection, देखो जिसने अपील फाइल की उसके जो अपोनेंट होता है वो भी अपना रिप्रेजेंटेशन देता है और वो क्रॉस ऑब्जेक्शन में देता है, उसको कहते हैं मेमोरेंडम ऑफ क्रॉस ऑब्जेक्शन। और फीस यहाँ पे दी है, ये पढ़ लेना ना। अब ये पॉइंट पे होगा, सर जब मेरी केस अपीलेट ट्रिब्यूनल में जाएगी तो क्या मुझे प्री डिपॉजिट्स भी देना है? यस। और यहां लिख दो, it is in addition to above, in addition, in addition to above pre deposit, above pre deposits, मतलब in addition to above pre deposit आपको ये एडिशनल डिपॉजिट रखने पड़ेंगे। मतलब क्या? मतलब ये यहाँ पे कि full amount of tax, interest और पेनल्टी वो तो आपने पहले ही दे दिया, और वो तो वो दो बार नहीं देना पड़ेगा। ओके, यानी आपने यहाँ पहले ही दे दिया फुल अमाउंट जो अग्रीड था, और यहाँ पे भी वापस से उतना फुल एग्रीड नहीं, दो बार नहीं देना पड़ेगा, ये तो आपने अब दे दिया। लेकिन डिस्प्यूटेड अमाउंट का, सुने ध्यान से, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, डिस्प्यूटेड अमाउंट का 10% यहाँ दिया है, प्लस अगर ट्रिब्यूनल में जाना है तो 20% यहाँ देना पड़ेगा, यानी ऐसा 30% हो जाएगा, ऐसा 30% हो जाएगा। ये समझा क्या? यानी यहाँ पे ओके 10 प्लस 20 ऐसे 30% हो जाएगा। ये समझा क्या? यस और नो? पर मैक्सिमम 50 करोड़, उससे ज्यादा प्री डिपॉजिट्स नहीं जाएगा। ओके, जब केस अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जाएगी। चलिए अब थोड़ा इधर आ जाते हैं, hearing by bench. Okay, bench की हियरिंग समझ लेते हैं। वेयर, ये तो ठीक है, निग्लिजिबल पॉइंट है। वेयर लेस देन 3 मेंबर, वैसे तो ट्रिब्यूनल के 3 मेंबर रहेंगे, लेकिन 2 मेंबर भी ये केस सुन सकते हैं अगर प्रेसिडेंट परमिशन देता है, क्योंकि एक तो प्रेसिडेंट होता है ना यहाँ पे, वो परमिशन देता है, 2 मेंबर भी सुन सकते हैं। और यहाँ पे if appeal amount is up to 5 lakhs and no question of law involve, मतलब केस 5 लाख के नीचे का है या 5 लाख तक का और उसमें कोई ऐसा इंटरप्रिटेटिव मैटर नहीं है, तो एक मेंबर भी उस केस को सुन सकता है। ठीक है, ये आपकी जानकारी के लिए मैंने दे दिया। अब ये जो ऑर्डर आएगी अपीलेट ट्रिब्यूनल की, इस ऑर्डर के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। पहला, order of AT, pass such order as it think fit, confirming, modifying और annulling the decision of decision order appeal against. उसके बाद में ये केस वापस भेज सकते हैं, ये केस ए ए आर ए या ओरिजिनल एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास फ्रेश एडजुडिकेशन के लिए भेज सकते हैं। आ सकता है ये क्वेश्चन। ए नहीं भेज सकता पर एटी भेज सकता है कि भाई कुछ फैक्ट्स कंसीडर नहीं किए, वापस से इसको देखो, ओके ये फ्रेश एडजुडिकेशन करो, तो ये केस वापस भेज सकता है। Time limit of order, okay, या एक साल में ऑर्डर दे देनी चाहिए अगर हो सके तो। एडवाइजरी है, एडवाइजरी मतलब कंपलसरी नहीं है, अपीलेट ट्रिब्यूनल अपना डिसीजन एक साल के अंदर देगा। कॉपी ऑफ ऑर्डर उसने original adjudicating authority, A A R A, appeal and jurisdictional commissioner सबको उसकी कॉपी भेज देना चाहिए। और बाइंडिंग इफेक्ट, ये इंपॉर्टेंट है, binding effect, every order pass by AT shall final and binding on the parties unless dispute is taken to a higher authority. मतलब अगर अपीलेट अथॉरिटी ने कोई ऑर्डर दे दिया तो वो बाइंडिंग रहेगी अगर आपने उसकी आगे अपील फाइल नहीं की, तो डिपार्टमेंट में भी बाइंडिंग रहेगी और एसएससी में भी बाइंडिंग रहेगी। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट नोट, Any order made by appellate tribunal may be enforced by it in the same manner as it is a decree of court. देखो अपीलेट ट्रिब्यूनल एक्चुअली ये कोर्ट नहीं है, ये क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी है, पार्लियामेंट ने बनाया हुआ फास्ट ट्रैक कोर्ट है, पर उसके ऑर्डर को वैसा ही माना जाएगा जैसे ये हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, उसको वैसे ही माना जाएगा। And all proceeding before AT shall be deemed to be judicial proceeding माना जाएगा। ठीक है, अब rectification of order by AT, ठीक है, कभी कभी ऑर्डर में गलतियां हो जाती है ऑर्डर देते हुए, अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड्स। ऑर्डर में किस टाइप की गलतियां हो जाती है, मिस्टेक अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड्स, जैसे रेट इंटरेस्ट रेट 18% का 81% हो जाता है। Okay, mistake apparent from records. Excise की मुझे आज भी गलती याद आती है, जब मैंने एक ट्रिब्यूनल का केस लड़ा था, तो एक्साइज में था not amount to manufacture, not amount to manufacture, इसलिए एक्साइज नहीं लगेगा, और लास्ट कंक्लूड करते वक्त नॉट टाइप नहीं हो गया और अमाउंट नॉट आया ही नहीं, अमाउंट्स टू मैन्युफैक्चर हो गया। तो लास्ट पैराग्राफ में, जबकि सब इसके पहले सब पैराग्राफ में उन्होंने कहा था नॉट अमाउंट टू मैन्युफैक्चर, पर टाइपोलॉजिकल मिस्टेक हुई, तो again mistake apparent from records. तो ऐसी जो मिस्टेक जो डिसीजन नहीं बदलती है पर मिस्टेक दिख रही है अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड्स, उसका वो यहाँ पे रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं, बाकी अपने डिसीजन नहीं बदल सकते। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान में सुनना। Okay, appellate tribunal may amend any order passed by it so as to rectify uh, uh, any error apparent on the face of record. Okay, any error apparent from the face of record. If such error is noticed in the order by own accord, या फिर नोटिस में लाया गया बाय कमिश्नर या पार्टी टू अपील, और ये तीन महीने में रेक्टिफाई कर सकते हैं। If amendment has effect of enhancing an assessment or reducing the refund or ITC otherwise increasing the liability, then party has been to be given opportunity of being heard. ये रेक्टिफिकेशन के वजह से कोई टैक्स बढ़ जाता है या आईटीसी कम हो जाता है या लायबिलिटी अराइज हो जाती है, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे दोस्तों जहां तक है यहाँ उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देनी पड़ेगी। ये हुआ ऑर्डर ऑफ अपीलेट ट्रिब्यूनल। चलो अब फटाफट आगे का कदम कर लेते हैं। ओके, यहाँ तक अच्छे से समझ में आया दोस्तों? सर अगर, अगर मेरा दो पॉइंट है पीओएस और आईटीसी, तो case before A against I have filed appeal AT, AT में सेंटर के पास पीओएस एंड नहीं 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 नहीं, अब अगर आपके दो पॉइंट है तो पूरा का पूरा केसेस रीजनल या नेशनल बेंच के पास जाएगा, वो ऐसा डिवाइड नहीं होता है। आपके अगर आईटीसी का मैटर है और पीओएस का मैटर है तो पूरा का पूरा केस यहाँ पे रीजनल बेंच के पास जाएगा। ठीक है, अब देखो अपीलेट ट्रिब्यूनल का डिसीजन आ गया, अपीलेट ट्रिब्यूनल का डिसीजन आ गया। अब इसके आगे फ्लो कैसा बढ़ता है, आप अग्रीड नहीं हो या डिपार्टमेंट अग्री नहीं है डिसीजन से, तो अब पहला पॉइंट देखो, order, if order of AT appellate tribunal हाँ, ऑर्डर इज ऑफ एटी, नेशनल या रीजनल होगा, they are disputed point place of supply था। अब नेशनल या रीजनल ट्रिब्यूनल है, इनके अगेंस्ट में अपील फाइल करना है तो वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी, हाई कोर्ट के पास नहीं। नेशनल या रीजनल ट्रिब्यूनल का अपील यानी इन, इनका अपील डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा, ठीक है। तो appeal shall be lie to Supreme Court against the order pass by national tribunal और रीजनल ट्रिब्यूनल। लेकिन अगर ऑर्डर स्टेट ट्रिब्यूनल और एरिया ट्रिब्यूनल का होगा तो वो केस में हाई कोर्ट के पास जाएगा। हाई कोर्ट ये ऑर्डर एक्सेप्ट करेगा for appeal in form APL zero eight one eighty days में, और उसमें क्वेश्चन ऑफ लॉ इन्वॉल्व होना चाहिए, यानी सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ। अगर हाई कोर्ट को लगता है कि ये इंटरप्रिटेशन मैटर है और इसमें substantial question of law involve है, सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ मतलब इंटरप्रिटेशन मैटर है, तो फिर हाई कोर्ट उसको केस को लेगा और फिर हाई कोर्ट के अगेंस्ट में अपील फाइल करनी है तो वो केस सुप्रीम कोर्ट में जाएगी, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। पर ये लाइन पढ़ना बहुत जरूरी है। Appeal shall lie to Supreme Court against the order passed by High Court where High Court certifies to fit case for Supreme Court. Her case में हाई कोर्ट को एंडिंग में सर्टिफाई करना पड़ता है कि हाई कोर्ट को ऐसा लिखना पड़ता है कि भाई हम ये डिसीजन दे रहे हैं, पर आप चाहो तो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। ओके, तो अगर हाई कोर्ट यहाँ पे हर केस में नहीं, सॉरी मैं गलती से बोल दिया, अगर high court last concluding line में ये लिखता है कि आप चाहो तो सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, तो वही केस सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी। लेकिन हाई कोर्ट ने ये नहीं लिखा आप चाहो तो सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, सर्टिफाई नहीं किया, तो फिर वो केस सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं जाएगी। हाई कोर्ट आखिरी में सर्टिफाई करेगा कि okay this is our decision, if you want you can go to Supreme Court, तो ही वो केस आगे बढ़ेगी और सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी। ये पॉइंट समझा क्या आपको, यस और नो? अब यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट और कंक्लूडिंग पॉइंट क्या है देखो, payment due confirm by appellate tribunal या high court, notwithstanding that appeal has been filed to high court, अगर एटी की अपील होगी तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, यानी हाई कोर्ट होगा तो Supreme Court, sum due to government as a result of order passed by tribunal या order passed by high court और as the case may be shall be payable in accordance with the provision of this act. मतलब क्या, एक बार अपीलेट ट्रिब्यूनल ने डिसीजन दे दिया तो जो भी ड्यू निकला है वो पे करना पड़ता है, फिर आप सुप्रीम कोर्ट में जाओ या हाई कोर्ट में जाओ, पैसा दे देना पड़ता है। आपके प्री डिपॉजिट तो है हमारे पास, पैसा कंक्लूड हो जाता है। इवन दो आप आगे बढ़ रहे हो, आगे बढ़ रहे हो और बाद में रिफंड आया तो रिफंड मिल जाएगा, लेकिन पैसा आपको देना पड़ेगा। या फिर हाई कोर्ट ने आपका कंक्लूड कर दिया और पैसा देना निकाला है तो आप बाद में सुप्रीम कोर्ट में जाते बैठो, पर वो पैसा आपको देना मतलब देना ही पड़ेगा, आपको पैसा देना ही पड़ेगा। हाँ, अगर हाई कोर्ट ने ऐसा नहीं लिखा कि फिट फॉर सुप्रीम कोर्ट, तो फिर हाई कोर्ट का डिसीजन फाइनल रहेगा, हाई कोर्ट का डिसीजन फाइनल रहेगा।
180 डेज कहाँ से लेना है तो दिया है ना बेटा, कहाँ से 180 डेज लेना है यहाँ पे, ठीक है। अब चलो आ जाओ, Production of additional evidence before AA और एटी, हाँ ये वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। Additional evidence, appellant shall not allowed, appellant shall not allowed to produce before AA और AT additional evidence where oral और डॉक्यूमेंट्री। पहला पॉइंट देखो, यहाँ पे जब भी केस कोर्ट में चालू है तो आप कोई भी ऐसा एविडेंस जो आपने शो कॉज नोटिस इश्यू हुई थी तब आपने प्रेजेंट नहीं किया। आपके क्वेश्चन लेता हूँ बेटा, पहले तो मुझे ये समझाने दो, चैप्टर को कंप्लीट करने दो। आपने जब शो कॉज नोटिस दी थी तब आपने रिप्रेजेंट नहीं किया था, आपको कॉज तो पूछे गए थे। तो ऐसा कोई भी एविडेंस है जो प्रोसीडिंग में आपने, जब प्रोसीडिंग चल रही थी, इनिशियल प्रोसीडिंग, आपने नहीं रखा और सडनली कोर्ट के सामने रख रहे हो तो अलाउड नहीं होता है, अलाउड नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आपने मैनिपुलेट करके लाया होगा, रिकॉर्ड्स को चेंज करके लाया होगा, ओके नए यहाँ पे विटनेस बना के लाया होगे। नहीं, कोर्ट पहले पूछेगी ये आपने पहले यहाँ पे प्रोसीडिंग के टाइम ये इसको, इसका रेफरेंस लिया था क्या, ये आपने दिया था क्या, नहीं ना, फिर मैं कोर्ट में एंटरटेन नहीं करूंगा, क्योंकि मैनिपुलेशन होके भी आ सकता है। आप समझ रहे हो? तो प्रोडक्शन ऑफ एडिशनल एविडेंस वैसे तो अलाउ नहीं होता है। आपने अगर जॉली एलएलबी मूवी देखा होगा अक्षय कुमार का, तो वो जो टेररिस्ट आखिरी में आता है तो यहाँ लॉयर वही ऑब्जेक्शन लेता है कि भाई ये जो प्रेजेंट किया गया ना हमें कोई इसकी नोटिस दी गई, हमें ना बताया गया, ना इसका पहले कोई रेफरेंस लिया गया। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में ओके आप जो है ये सडनली कोर्ट के सामने प्रेजेंट नहीं कर सकते, तो एडिशनल एविडेंस आपको अलाउड नहीं होते हैं। मेरी बात समझ रहे हो? डाउट्स बाद में लूंगा, ये बात समझ रहे हो? हाँ, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ केसेस में कोर्ट जो है अलाउ कर सकता है, लेकिन अगर आपने वो जॉली एलएलबी मूवी देखा होगा तो कोर्ट जो है वो कोर्ट ने कहा था कि ठीक है, नहीं नहीं मैं अलाउ कर रहा हूं ना, कुछ ग्राउंड्स पे वो अलाउ कर सकता है कि ठीक है वो जो टेररिस्ट था उसको ओके यहाँ पे लाओ, कटघरे में खड़ा करो, मैं अलाउ कर रहा हूँ। हाँ, पर जब भी जज अलाउ करेगा तो ये चार ग्राउंड्स पे ही अलाउ करना चाहिए, ये चार ग्राउंड्स पे ही अलाउ करना चाहिए। तो देखो कौन से following cases production of additional evidence shall be allowed. पहला, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी और a refuse to admit the evidence ought to have been admitted. मतलब क्या, हमने वो एविडेंसेस ओरिजिनल जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी थी, ऑफिसर जिसने ऑर्डर लगाया था उसको दिए थे, या ए ए अपीलेट अथॉरिटी को दिए थे, लेकिन उन्होंने एडमिट ही नहीं किए। इसलिए जब भी कोई डॉक्यूमेंट रिप्रेजेंट करते वक्त आप देते हो तो उसका काउंटर साइन लेना। ओके, तो काउंटर साइन मतलब एक कॉपी एक्स्ट्रा रखना, उसकी साइन, मतलब ये उससे प्रूव होता है कि आपने डॉक्यूमेंट दिया था, ओके, पर इन्होंने रिफ्यूज किया होगा तो रिफ्यूज की साइन लेना, कि एडमिट नहीं किया तो उसकी साइन लेना। क्यों? क्योंकि ये बाद में आपको कोर्ट में काम आता है कि हमने दिया था इन्होंने नहीं लिया, अब, अब हम कोर्ट को रिक्वेस्ट करते हैं कि लो।
ठीक है। दूसरा, appellant was prevented by sufficient cause from producing the evidence called by adjudicating authority और ए। हाँ, ये भी पॉइंट कोर्ट कंसीडर कर सकती है। अगर आप ये बता दो कि सर मैं तब इसलिए नहीं दिया, अगर तब देता तो ये मुश्किल ही आती, या फिर जैसे जॉली एलएलबी मूवी देखोगे तो सर मैंने इसका पहले एविडेंस इसलिए नहीं दिया क्योंकि अगर होता तो इसको मार दिया जाता या ये केस को खत्म कर दिया जाता, इसलिए इसको डायरेक्ट प्रोड्यूस किया गया। वैसे कुछ एविडेंस ऐसे कि सर तब, अ, सफिशिएंट ऐसे कॉज थे कि जिसकी वजह से मैं प्रोड्यूस नहीं कर पाया, तो फिर कोर्ट कहेगा ठीक है हम तुम्हारे रीजन को समझते हैं और यहाँ पे अलाउ कर देगा। तीसरा, appellant was prevented by sufficient cause from producing the evidence relevant to any ground of appeal। ये ख्याल रहे, दूसरा और तीसरा पॉइंट सेम लगेगा ऐसा नहीं है। कोई भी अपील का ग्राउंड होगा और वो ग्राउंड ओके सफिशिएंट कॉज था कि वो, वो ग्राउंड को क्यों एक्सप्लेन नहीं कर पाया, तो एडिशनल एविडेंस प्रोड्यूस हो गए। और एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी और has made order appeal against without giving sufficient opportunity okay to appellant to produce the evidence. मतलब क्या? मतलब वो बंदे ने हमको टाइम ही नहीं दिया यार। ओके, आज नोटिस आई, तीन दिन बाद डीओ फाइनल कर दिया, अरे कुछ तो रीजनेबल टाइम दे एविडेंस प्रोड्यूस करने के लिए, और अगर उसने रीजनेबल टाइम नहीं दिया होगा तो ये एडिशनल एविडेंस जो है वो प्रोड्यूस किए जाएंगे। तो ये बेटा चार केसेस थी जहाँ एडिशनल एविडेंस ओके आपके देखे जाएंगे। उसके बाद में ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव, यहाँ पे ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव आपका रेगुलर एम्प्लॉय, एडवोकेट, हम C A, C M A, C S भी हो सकते हैं, retired officer of tax department और जीएसटी, जीएसटीपी भी हो सकता है। डिस्क्वालिफिकेशन, ये याद रख के जाना कि कौन आपका रिप्रेजेंटेटिव नहीं बन सकता है। पर्सन डिसमिस और remove from government service, convicted any offence under any law, found guilty of misconduct या फिर इंसॉल्वेंट, वो नहीं हो सकता। लास्ट वाला part which is very important, कौन सी order, order against which appeal cannot be filed, and ऐसी कुछ ऑर्डर जिसकी अपील फाइल हो ही नहीं सकती। एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन। पहला, ऑर्डर ऑफ कमिश्नर और other for transfer of proceeding from one officer to another. अगर कमिश्नर ने आपकी प्रोसीडिंग एक ऑफिसर से दूसरे ऑफिसर को शिफ्ट कर दी तो आप कहोगे नहीं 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 सर, वो मेरे पहले वाले ऑफिसर के साथ अच्छी सेटिंग थी, तुमने नए ऑफिसर को किसको लाया, मैं तो अपील फाइल कर दूंगा, ऐसा कैसा नया ऑफिसर तुमने शिफ्ट कर दिया, नहीं चलेगा। ओके, उसकी अपील नहीं जा सकती। दूसरा, ऑर्डर ऑफ सीजर और रिटेंशन ऑफ बुक्स और डॉक्यूमेंट्स फॉर विच, हाँ, order of seizure detention of documents, मतलब आपका ऑर्डर टैक्स का नहीं है, सीज करने का ऑर्डर दिया गया, रिटेंशन करने का ऑर्डर दिया गया, सीज और रिटेंशन का ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील फाइल नहीं होगी कि ऐसे कैसे मेरे गुड्स सीज कर लिए, ऐसे कैसे डिटेंशन कर लिए, ओके बुक्स कैसे लेके गए, उसका ऑर्डर का कोई अपील फाइल नहीं होगा। ऑर्डर ऑफ सैंक्शनिंग प्रोसिक्यूशन, उसका भी नहीं जाएगा। और order under section 18 related to payment of tax और इंटरेस्ट एक्सेट्रा इन इंस्टॉलमेंट, ओके आपको इंस्टॉलमेंट जो है रिजेक्ट कर दिया या 10-12 महीने का इंस्टॉलमेंट दिया, 24 महीने का देना था पर 12 का ही दिया ऑफिसर ने, तो आप कोर्ट में चले गए, ऐसे कैसे 12 का, तो 24 का दो, तो वो उसका भी अपील फाइल नहीं होगा। ये 3 मार्क के लिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। ओके, तो यहाँ हमारा अपील चैप्टर एंड होता है। आई होप आपको ये सब पॉइंट्स क्लियरली समझ में आए होंगे। पहले डाउट्स बाद में, पहले ये बताओ समझे कि नहीं समझे सभी पॉइंट्स?
हाँ चलो अब आपके डाउट्स लेता हूँ। ट्रांसफर ऑफ प्रोसीडिंग, सबसे पहले तो डाउट ये लेता हूँ। Transfer of proceeding to another officer, review और revision order as the case नहीं, नहीं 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 नहीं, ये ट्रांसफर ऑफ प्रोसीडिंग अलग है। ये ट्रांसफर मतलब एक ही असिस्टेंट कमिश्नर से दूसरे असिस्टेंट कमिश्नर को दिया गया, अपीलेट अथॉरिटी को नहीं दिया गया। एक ही असिस्टेंट कमिश्नर से दूसरे असिस्टेंट, भाई ये काम नहीं कर रहा, अच्छा दूसरे को दे दो, वो कवर करता है। Appeal to supreme court, appeal to supreme court की टाइम लिमिट भी 180 डेज होगी क्या? नहीं नहीं, उसका ऐसा टाइम लिमिट नहीं है। वो हाई कोर्ट अगर सर्टिफाई कर दो तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद में सर एटी से एस कोर्ट जाना है तो कोई टाइम लिमिट है क्या? हाँ बेटा, यहाँ पे एक मिनट, सुप्रीम कोर्ट के लिए आपको जाना है तो टाइम लिमिट एक मेरे को भी एक बार चेक करने दो। नहीं, उसका टाइम लिमिट तो नहीं दिया है बेटा सेक्शन में, उसका कोई टाइम लिमिट नहीं दिया है यहाँ पे। तो सुप्रीम कोर्ट में बेटा जहाँ तक देखा जाए तो जहाँ तक देखा जाए दो केसेस आ सकती है, एक रीजनल बेंच से आ सकती है, रीजनल यहाँ पे या ट्रिब्यूनल बेंच से आ सकती है, और यहाँ से आते है। एक रीजनेबल टाइम में फाइल करना चाहिए आपने। नहीं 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 नहीं, रिविजनल अथॉरिटी, सवाल है कि रिविजनल अथॉरिटी क्या अपीलेट ट्रिब्यूनल की केस डिसाइड कर सकती है क्या? नहीं देखा ना यार हमने। अगर order R A cannot revise the order, अगर appellate authority, appellate tribunal, high court, supreme court का ऑर्डर है तो वो रिवाइज नहीं कर सकते। सवाल ही गलत है बेटा, सवाल ही गलत है। ठीक है, और कोई डाउट क्वेश्चन? तो चलिए आज का रिवीजन हमने यहाँ एंड कर दिया। आई होप आप पूरी रिवीजन से सेटिस्फाई हो गए, आपको मजा आया होगा। और हमने यहाँ पे दो जो प्रोसीजरल चैप्टर है उसको चार्ट में लेके कुछ प्रैक्टिकल केस एग्जाम्पल देख के हमने खत्म करने की यहाँ पे कोशिश की है। तो इस दो चार्ट में आपका पूरा खत्म हो जाएगा, पूरा यहाँ पे खत्म हो जाएगा। तो चलिए आज का सेशन यही एंड होता है। शाम को सेशन नहीं रहेगा आज, आज शाम को सेशन नहीं रहेगा, कल हम कंटिन्यू करेंगे हमारे रेगुलर टाइम सुबह सात बजे, ठीक है। आज शाम को कोई सेशन नहीं रहेगा। तो चलिए, यस मजा आया आपको, वेरी गुड। हाँ एटलीस्ट उतना तो मिल ही जाएगा आपको।
Thank you, thank you बेटा। तो चलिए यहाँ रुकते हैं। Thank you to all of you, bye. हाँ, नेक्स्ट टॉपिक्स जो है यहाँ पे, हाँ एक बात और बता दूं, रिफंड, रिफंड नेक्स्ट टॉपिक रहेगा उसमें। आ, हे, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, नेक्स्ट टॉपिक रिफंड, उसका जो पहला एक घंटा है वो मैं अभी अपलोड कर दूंगा, वो देख लेना। और नेक्स्ट टॉपिक रिफंड का एक घंटा जो है वो अभी देख लेना आपने, वो एक पूरी प्रोसीजर मैंने एक्सप्लेन की है और उसके आगे मैं लाइव स्ट्रीमिंग में कंटिन्यू करूंगा। तो पहला एक सवा घंटा का लेक्चर अभी मैं दोपहर तक अपलोड कर दूंगा, वो आपने देख लेना, ओके। और उसके आगे कल मॉर्निंग में मैं कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। वो पूरी रिफंड की प्रोसीजर मैंने एक्सप्लेन की है। रिफंड ये चैप्टर आपने पढ़ना है, वो प्रोसीजर देखकर भी पढ़ा तो भी चलेगा, क्योंकि कंप्लीट रिफंड प्रोसीजर कैसे फ्लो होती है वो मैंने वहां पे एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो वो मैं टॉपिक डाल दूंगा, वो आपने देख लेना। और फिर जो मेन डिस्कशन है zero rated supply, okay, zero rated supply, inverted tax structure, okay, जो मेन जिसके ऊपर सवाल आते हैं हम कल लाइव स्ट्रीमिंग में लेंगे। हाँ, Telegram पे मैं अपडेट कर दूंगा अपलोड होने के बाद, वो आपने सभी ने देख लेना है, सभी ने देख लेना है जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड सेशन है, ठीक है। डन, ओके, बाय बेटा।
नेक्स्ट चैप्टर लेते हैं अपील एंड रिवीजन। चलिए तो यहाँ देखते हैं अपील एंड रिवीजन। इसमें क्या एक छोटी सी अमेंडमेंट है और वो है प्री डिपॉजिट से रिलेटेड, जो मैंडेटरी डिपॉजिट्स होते हैं। ये मैंडेटरी डिपॉजिट्स क्या होते हैं बेटा? अगर आपको अपीलेट अथॉरिटी में अपील फाइल करना है या ट्रिब्यूनल में अपील फाइल करना है तो आपको डिपॉजिट्स रखने पड़ते हैं, यानी आपको टैक्स तो देना ही पड़ता है, टैक्स इंटरेस्ट फाइन जो भी, अ, आपने अग्री किया है वो तो आपको पूरा ही देना पड़ता है, और डिस्प्यूटेड अमाउंट का 10% आपको देना पड़ता है। अगर आप अपील ए के पास फाइल कर रहे हो तो इतना डिपॉजिट रखना पड़ता है। लेकिन उसमें एक प्रोविजो ऐड हुई और ये प्रोविजो क्या कहती है? Provided that no appeal shall be filed to A against the order under section 129(3 unless sum equals to 25% of penalty has been paid by applicant. लेकिन अगर अपील सेक्शन 129(3 की होगी यानी ट्रांजिट में आपके गुड्स डिटेन किए होंगे तो आपको मिनिमम 25% ऑफ पेनल्टी, यानी आपकी पेनल्टी जो भी लगी होगी, 200% लगी होगी या 50% ऑफ वैल्यू ऑफ गुड्स लगी होगी, तो जो भी पेनल्टी लगी होगी 129(3 में और उसकी अपील होगी तो आपको मिनिमम 25% तो आपको डिपॉजिट रखना पड़ेगा, तो ही आपकी अपील एंटरटेन की जाएगी, अदरवाइज नॉट। ठीक है, तो ये प्रोविजो यहाँ पे इतना।